दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि आप लोग अपने मोबाइल स्क्रीन को अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में कैसे शेयर करेंगे। अपने मोबाइल स्क्रीन को लैपटॉप या कंप्यूटर में कैसे शेयर करना है, कैसे आपको ट्रांसफ़र करना है, यही इस वीडियो में आप लोग को बताने वाले हैं। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम अमित यादव, स्वागत करता हूं अपने यूट्यूब चैनल technical moh में। दोस्तों चैनल पर नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बताते हैं कैसे आप लोग को अपने मोबाइल स्क्रीन को लैपटॉप या कंप्यूटर में शेयर करना है। अगर आप लोग ये वीडियो फेसबुक पेज पे देख रहे होंगे तो फेसबुक पेज को जरूर से जरूर फॉलो करिएगा, ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें वहाँ पे भी आप लोग को नोटिफिकेशन मिल सके। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
तो चलिए आप लोग को बताते हैं कि अपने मोबाइल स्क्रीन को अपने लैपटॉप या कंप्यूटर में विंडो इलेवन में कैसे ट्रांसफ़र करेंगे। देखिए हम अपना स्क्रीन यहाँ पे अपना लैपटॉप हम ओपन कर रखे हैं, तो आपको सिंपल सा क्या करना है, ये जो ऑप्शन मिलेगा इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अगर यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन नहीं मिलता है तो इस बार पावर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, साइन इन ऑप्शन पे आपको सिंपल सा क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा, यानी आप सेटिंग का जो भी ऑप्शन है वो सब ओपन हो जाएंगे। अब आपको क्या करना है, सिस्टम वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे सिस्टम वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे नीचे आपको स्क्रॉल करके चलना है और यहाँ प्रोजेक्ट टू this P C इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे देखिए कोई भी फीचर ऐसा अवेलेबल नहीं है जिससे आप अपना मोबाइल का जो स्क्रीन है अपने लैपटॉप में ट्रांसफ़र कर सकें। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले तो आपको अपना वाईफाई चेक कर लेना है कि आपका वाईफाई कनेक्ट है कि नहीं कोई। तो यहाँ पे देखिए हम नेट हमारा अपने लैपटॉप में हमने कनेक्ट कर रखा है, तो इसको हम यहाँ से डिस्कनेक्ट करते हैं इस तरीके से ना। हम दूसरा वाईफाई यहाँ पे वाईफाई देखिए स्क्रीन कास्ट करने के लिए एक चीज़ ध्यान रहे कि आपके मोबाइल और लैपटॉप या कंप्यूटर में सेम वाईफाई कनेक्ट होना चाहिए, तभी आप इसको कास्ट कर पाएंगे, अपने मोबाइल का स्क्रीन अपने लैपटॉप में ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो देखिए हम सेम वाईफाई से कनेक्ट कर लिए हैं। उसके बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑप्शनल फीचर मिलेगा, सिंपल सा इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए add an optional feature, simple सा यहाँ व्यू का ऑप्शन है, व्यू फीचर का, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और यहाँ पे आपको सर्च करना है वायरलेस सर्च करना है। देखिए हमने वायर के केवल डब्ल्यू आई लिखा है, यहाँ पे आ गया वायरलेस डिस्प्ले, ये आपको सर्च करना है। सिंपल सा इस पे आपको क्लिक करना है और यहाँ नेक्स्ट का ऑप्शन मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पे इंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पे क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे यहाँ पे जो वायरलेस डिस्प्ले है वो इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये नेट के ऊपर डिपेंड करता है कितनी जल्दी डाउनलोड होके आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में ये वायरलेस डिस्प्ले इंस्टॉल हो जाता है। तो ये इंस्टॉल होता है तब तक हम थोड़ी देर के लिए अपनी वीडियो स्किप करते हैं। आप जितने देर में आपका डाउनलोड होकर इंस्टॉल होगा आप लोगों को वेट करना होगा, तो हम भी वेट करते हैं कितने देर में मेरा हो जाता है।
तो देखिए ये यहाँ तक हमारा इंस्टॉल हो चुका है, थोड़ी देर तक और इंतज़ार करते हैं। तो ये देखिए करीब दस मिनट हो गया है, यहाँ तक अभी डाउनलोड हुआ है और थोड़ी देर तक इंतज़ार करते हैं। तो ये फाइनली देखिए इंस्टॉल हंड्रेड परसेंट यहाँ पे हो चुका है। थोड़ी देर तक और इंतज़ार करते हैं। तो ये देखिए इंस्टॉल हो चुका है। अब आपको क्या करना है, होम पे सिंपल सा दोबारा से क्लिक करना है और होम पे क्लिक करने के बाद आपको सिस्टम पे क्लिक करना है। जैसे सिस्टम पे क्लिक करेंगे नीचे आपको स्क्रॉल करके आना है, यहाँ प्रोजेक्ट टू this P C वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए सारे ऑप्शन आ गए हैं। अवेलेबल एवरीवेयर वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद ask to project to this P C, इस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे फर्स्ट टाइम ओनली आपको सेलेक्ट कर लेना है, चाहे या चाहे तो ये भी आप इसे रहने दें। उसके बाद आपको क्या करना है, launch the wireless display app to project to this P C वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे हम इसको स्क्रीन को छोटा करते हैं इस तरीके से और अपने मोबाइल को आपको ओपन करना है। जैसे कि देखिए हम यहाँ पे अपना मोबाइल ओपन कर लिए हैं, आपको बगल में अपना स्क्रीन हम यहाँ पे शो करा रहे हैं। आप लोग देख सकते हैं कि हमने अपना मोबाइल यहाँ पे ओपन कर रखा है। और यहाँ पे आप लोग को वाईफाई दिखला दें कि ये दोनों देखिए दोनों के दोनों सेम वाईफाई से कनेक्ट है, मोबाइल भी हमारा लैपटॉप भी। अब आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे देखना है स्क्रीन कास्ट, ये आपको एक ऑप्शन मिलेगा, सिंपल सा इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे अलाउ वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और यहाँ पे परमिशन वाले में आना है। देखिए हम बैक चलते हैं, यहाँ पे परमिशन वाले में आना है और लोकेशन आपको अलाउ कर देना है। देखिए यहाँ पे लोकेशन हमने अलाउ कर दिया है। अब हम बैक चलेंगे, देखिए इस तरीके से हम बैक आएंगे और यहाँ पे देखिए सर्चिंग हो रहा है। देखिए लैपटॉप जो सेम है यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, जो हमारे मोबाइल में दिखा रहा है वही इसमें भी दिखा रहा है। अब आपको क्या करना है, सिंपल सा इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, या टर्न ऑन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पे क्लिक करेंगे देखिए आपका कनेक्शन ये मतलब कनेक्ट हो रहा है। देखिए Realme five Pro मेरा मोबाइल है, यहाँ पे कनेक्ट हो रहा है। तो देखिए हम इसको कनेक्ट होने दें। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि जो मेरा मोबाइल है वो कनेक्ट हो गया। अब अपने मोबाइल में हम कुछ भी करेंगे इसमें शो होगा। आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से कुछ भी हम कर रहे हैं तो हमारा मोबाइल हमारे लैपटॉप में शो हो रहा है। तो इस तरीके से आप लोग को अपना मोबाइल को अपने कंप्यूटर या लैपटॉप में कनेक्ट करना है। विंडो इलेवन का हम ये बताएं, बाकी विंडो टेन विंडो टेन हुआ, विंडो एट हुआ, आप लोग कहेंगे तो उस टॉपिक पे हम वीडियो बना देंगे।
तो मैंने पूरा प्रोसेस आप लोग को स्टेप बाय स्टेप बताया। अगर आप लोग को ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिए, दोस्तों में ज़्यादा शेयर करिए और कमेंट करके जरूर बताएं वीडियो कैसी रही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब के लिए बाय बाय।